हाय गाइस, आपका स्वागत है आपके अपने show M K J talks for investment in Hindi में। <laughs> कैसे हैं आप? कल भाई जैसलमेर में था और वहाँ पे वाईफाई नहीं था, इस करके वीडियो नहीं ला पाया, क्योंकि ये ना फोर जी पे लोड नहीं होती है, वीडियो बड़ी होती है। तो आज हूँ दूसरी हवेली में, आजकल हवेली वगैरह के चक्कर लगा रहा हूँ। भाई पैसा कमाने का क्या फ़ायदा शेयर बाज़ार में अगर उसको एंजॉय नहीं किया। तो मैंने बिल्कुल प्लान बना लिया है, एक बार ही पूरे इंडिया में फाइव जी आ जाएगा तो और बढ़िया हो जाएगा, वाईफाई मिले ना मिले वीडियो आपको समय से मिलेगी। और वैसे भी ये नया थोड़ा सा सेटअप है तो थोड़े दिन लगेंगे सेट करने में। तो कल तो खैर वापस पहुंच जाऊंगा, फिर आराम से एक दो हफ्ते तो कहीं जा नहीं रहा, इन चीज़ों को सेट करेंगे और बढ़िया करेंगे। तो बात करें शेयर बाज़ार की हालचाल की, तो यार जैसा मैं काफ़ी समय से कह रहा हूँ, हालांकि बहुत सारे बच्चे हंस रहे थे जब बाज़ार अट्ठारह हज़ार से ऊपर था, उनको लग रहा था नहीं मार्केट जो है गिरेगी नहीं, और आज देखिए मार्केट खासी गिर गई। और मैं बताऊं इस वक्त अगर मैं यूएस के इंडेक्स की बात करूं तो मेरे मुंह से एक ही बात निकलेगी, आग लगी जी आग लगी, यूएस के बाज़ारों में आग लगी। आप देखिए डाउ जोन्स डेढ़ परसेंट गिरा हुआ है, S and P five hundred one point six six percent गिरा हुआ है, नैस्डैक टू परसेंट गिरा हुआ है और small cap two thousand two point one four percent गिरा हुआ है। जितनी भी रिकवरी की थी वापस वॉश आउट हो रही है। अगर आप टोरंटो देखेंगे और ब्राज़ील देखें, दोनों एक सवा परसेंट के लपेटे में घिरे हुए हैं। अब आ जाइए यूरोप में, तो यूरोप के सारे बाजार, आज तो मोएक्स भी गिरा हुआ है और बाज़ारों में बड़ी भयंकर तेज़ी है, एक परसेंट सवा परसेंट डेढ़ परसेंट की गिरावट भी कई बाज़ारों में देखने को मिल रही है, जब प्रमुख जर्मनी का डैक्स और पेरिस का सी एस सी फोर्टी है। तो कहते हैं हाहाकार मचा हुआ है। एशियाई बाज़ारों की बात करूँ, हालांकि निकई और आज अच्छा हरियाली में बंद हुआ सवा परसेंट की, और ऑस्ट्रेलिया भी पॉइंट थ्री परसेंट की हरियाली में बंद हुआ, बाकी सब बाज़ार गिरकर बंद हुए। तो माहौल कोई अच्छा नहीं है, सब बाज़ारों का माहौल ख़राब है। अब अगर हम भारतीय बाज़ारों की बात करें तो भारतीय बाज़ारों का मार्केट मूड जो है वो ट्वेंटी के लपेटे में आ गया और हम एक्सट्रीम फियर में चले गए और एक्सट्रीम फियर लगातार बढ़ रहा है। ये अब ये दो तरफ इशारे करता है, एक तो बाज़ार अभी और गिर सकता है, दूसरा बात अब, अब ये नहीं है कि गिरता ही चला जाएगा, अब रुक के फिर से एक बार रिकवरी जरूर लेगा, लेकिन अभी तो एक्सट्रीम फियर साढ़े बीस के आसपास आ गया। भाई लगातार यूएस डॉलर इंडेक्स मजबूत होता जा रहा है, जो एक नेगेटिव सिंबल है, सिग्नल है। ब्रेंट क्रूड ऑयल गिरा है, वो अच्छी बात है। यूएस और आईएनआर हल्का सा गिरा है, फ्लैट ही कहेंगे तो न्यूट्रल मान लीजिए, और बॉन्ड यील्ड हल्की सी कम हुई है तो थोड़ा सा फेवरेबल कह लीजिए, यानी दो फैक्टर फेवरेबल एक एडवर्स, ये आज की पोजीशन नज़र आ रही है। अब बात करूं एफ आईज तो फिर बिकवाली पे आ गए, तो वही कहना पड़ेगा, तेरी दुनिया से होके मजबूर चला, अब बहुत दूर बहुत दूर, माल बेच चला, कैश सेगमेंट में भी की साढ़े चौदह सौ करोड़ की बिकवाली, इंडेक्स फ्यूचर और स्टॉक फ्यूचर में भी कर डाली ठीक ठाक बिकवाली। कुल मिला के दो हजार करोड़ की से थोड़ी सी कम की बिकवाली की है, पर आज डीआईज ने थोड़ा ठीक ठाक माल खरीदा 1400 करोड़ का, उसके बाद 70 करोड़ की कैश सेगमेंट बिकवाली आई है और ओवरऑल तो बिकवाली का माहौल बना रहा, जिसके चलते आज चौथाई प्रतिशत भारतीय बाजार गिरे। अब जिस तरह से आज अमरीकी बाजारों की लंका लगी है, सूनर और लेटर एशियाई बाजार भी और चपेटे में आएंगे। कल बाजार बंद हुए थे 17,511, गैप अप ओपनिंग ठीक ठाक से 80 पॉइंट की बुरी नहीं थी, पर वहीं पीक बनाया सत्रह छः सौ से नीचे का, 600 काटा नहीं, हल्का सा ऑपरेटर ने सत्रह छः सौ से पॉइंट टू फाइव पॉइंट नीचे ही पीक बनवाया और फिर गिरता गया और आखिरी क्षणों में दो बार बॉटम टच किया 17,421 का, फिर हल्की सी रिकवरी ली 17,421 के नज़दीक 17,465 पर 50 पॉइंट से थोड़ा कम, चौथाई प्रतिशत गिरकर बंद हुआ। आज अगर आप देखेंगे Divi's lab, Adani port, Asian port, Asian paint, coal India, doctor Reddy, यार एशियन पेंट और लेना था आज बढ़ गया, भूल गया मैं लेना, कल याद दिलाना है। Bajaj Finserv, power grid corporation जो है आज हरियाली में बंद हुए। हिंडाल्को की सबसे ज़्यादा बैंड बजी थी, अदानी एंटरप्राइज दूसरे नंबर पर था और आज एम एंड एम की भी वाट लगाई है। J S W steel, Tata steel, Tata motor और S B I life insurance में भी अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली। nifty50 के चार्ट की बात करूं तो अब वैसे तो आज 200 डेज मूविंग एवरेज के नीचे भी बाजार गया, हालांकि ये अब देखेंगे बहुत दिनों बाद ऐसा हुआ है, बहुत महीनों बाद कहूँगा, वो अच्छा संकेत नहीं है। अगर 200 दिन ईएमए के नीचे बाजार क्लोजिंग लेता है तो ये अच्छी बात नहीं है। सुस्ती आ रही है, नींद कम ली थी ना इसलिए। आज एक सुबह से ड्राइविंग कर रहा हूँ। कितने घंटे की ड्राइविंग की आज?
Nine hours.
नाइन आवर्स की। नाइन आवर्स बिना रोक टोक के, और घर कल पहुँचूंगा। फिर बीच में ब्रेक ले लिया, एक बढ़िया हवेली बुक कराई। कैसी लग रही है हवेली? देखना वीडियो में कैसी आ रही है, अच्छी आ रही है बहुत। ये भी पुरानी स्टाइल की हवेली है,
वो नहीं दिख रहा है, ये सब दिख रहा
ये सब दिख रहा होगा ऊपर बड़ी अच्छी सीनरीज लगी है, वो आपको दिख नहीं रही होंगी। तो आज रुके हैं हवेली में, बढ़िया रूम है, मज़ा आ रहा है देख के, ट्रेडिशनल स्टाइल का। फ़ोटो शेयर करूँगा आपके साथ। तो बात हम कर रहे थे तो वैसे तो अब थोड़ा सा बढ़त आनी चाहिए क्योंकि लोअर बोलिंजर बैंड टच कर लिया, एक आध दिन और काटेगा, फिर थोड़ी सी बढ़त लेके गिरेगा गिरेगा तो एक बार ही बढ़त आनी चाहिए। अब एम एस डी चार्ट पे तो हालत ख़राब है, लाल हिस्टोग्राम काफ़ी मजबूत है और आर एस आई चौंतीस के आसपास आ गया है। निफ्टी बैंक भी चौथाई प्रतिशत गिरकर बंद हुआ, चालीस हज़ार एक पर क्लोज हुआ था, आज उसके ऊपर अच्छी गैप अप ओपनिंग ली चालीस हज़ार टू फिफ्टी नाइन की, और शुरू में तो चालीस हज़ार तीन सौ अड़तीस रुपये चला गया, फिर जो गिरा आखिरी क्षणों पे चालीस हज़ार के लेवल को डिसिसिवली काटा, उनतालीस हज़ार आठ सौ के लपेटे में आ गया और फिर उनतालीस हज़ार नौ सौ के लपेटे में बंद हुआ, लगभग सौ पॉइंट से थोड़ा कम, पॉइंट टू थ्री परसेंट गिरकर बंद हुआ। अब I D F C first bank था, हल्का सा चढ़ा हुआ, Axis, A U small, IndusInd bank, S B I हल्के फुल्के चढ़े थे, बाकी जो लुट रहे थे बाजार वो था P N B, H D F C bank, mummy papa लगा दी, Kotak Mahindra, bank of Baroda, Federal bank, Bandhan bank. Bandhan bank को बहुत मार दिया यार, अच्छा बैंक है पर पता नहीं। अब ये यहाँ पे कंसोलिडेट कर रहा है देखिए, और ये दो सौ दिन के मूविंग एवरेज से ऊपर है, तो अभी इसमें और गिरावट बन सकती है मेरे हिसाब से। एम एस डी चार्ट पे तो ये भी बेरिश क्रॉसओवर मजबूती करता जा रहा है और आर एस ए तीस के लपेटे में है। आज मैंने ऑप्शन चेन का डेटा इसलिए नहीं दिया क्योंकि नया महीना शुरू हुआ है तो आज देने का फ़ायदा नहीं है, कल से उसको मंडे से देंगे। आज मैंने एमरल्ड और सफायर के पांच बेहतरीन स्टॉकों में ट्रेड किया। अब आप पूछेंगे मेरा ओपिनियन क्या है, भाई मुझे तो लग रहा है बाज़ार अभी डाउन ट्रेंड में फंसा हुआ है, डाउन ट्रेंड में फंसा हुआ है, और मुझे लगता है एक बार बाज़ार जो है सत्रह हज़ार के लेवल के नीचे तो डेफिनेटली आएगा। अब मेरा फीलिंग है, मैं गलत हो सकता हूँ, पहले बता दूँ, क्योंकि यार मैं कोई ज्योतिष तो हूँ नहीं, ना ही मैं नॉस्ट्राडामस हूँ, नॉस्ट्राडामस था ना जो बता दे सब कुछ, पर मेरी अपनी फीलिंग है सत्रह के नीचे तो डेफिनेटली बाज़ार को आना चाहिए, ऐसा बहुत दिल कह रहा है। दिल पुकारे सत्रह के नीचे, अरे अरे <laughs> तो सत्रह के नीचे आना चाहिए, बड़ा दिल पुकार रहा है। लेकिन देखो श्योर कुछ नहीं होता, इसलिए आप देखेंगे रोजाना मैं थोड़ी थोड़ी खरीदारी करता रहता हूँ, क्योंकि यार मेरे को पता थोड़ी बाजार गिरेगा और फिर हो सकता है इंडेक्स गिर जाए और जो शेयर अभी गिरे पड़े हैं वो चढ़ जाए, तो जो भी अच्छा शिकार होता है वो मैं खरीद लेता हूँ। और इसका लाइव डेमो व्हाट्सएप के और यूट्यूब के स्टूडेंट को दे सकता हूँ, और आप भी मेरे स्टूडेंट बन सकते हैं। व्हाट्सएप के लिए सत्तर ग्यारह तीन सौ तेईस जीरो सतहत्तर, seventy eleven three twenty three zero double seven, मेरी टीम को कॉल करिए। और यूट्यूब के लिए आप देखेंगे सब्सक्राइब के साथ ज्वाइन का बटन आता है अंदर जाने पर, तो ज्वाइन करिए, वहाँ से आप मेरे स्टूडेंट बन सकते हैं। अच्छा DMAT Account नहीं खुलवाया तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उससे खुलवाइए, और Telegram channel को ज़रूर ज्वाइन करिए। अब मैं क्या बोलूँ, मुझे तो लग रहा है बाज़ार सत सोलह के नीचे आएगा और तब थोड़ी बड़ी खरीदारी करेंगे, फिर सत्रह के नीचे आएगा, फिर सोलह की देखेंगे। अभी तो भाई मुझे लगता है कि एक साल के अंदर एक बारी पंद्रह का लेवल बाज़ार टच कर सकता है। अब मैं गलत भी हो सकता हूँ। अब पंद्रह के लेवल टच करने की प्रोबेबिलिटी मुझे लग रही है इस वक्त तो पच्चीस परसेंट लग रही है, और सोलह की लग रही है साठ परसेंट, और सत्रह की लग रही है नाइन्टी फाइव परसेंट।
बाजार गिर रहा है तो अपनी बातों में विश्वास बन रहा है। अब ऑपरेटर की मर्जी है भाई, हमारा बाप है वो, साला दो मिनट में सारा मामला बता देता है। तो ये मैं आपको क्लियर करता हूँ। इसी के साथ साथ bye, God bless you, happy investing, और आप स्टॉक मार्केट के बेताज बादशाह बने।